प्रडूसर वाश्य भंगनानी जिन्होंने फिल्म बल बॉटम के लिए अक्षे कुमार को मोटीफीस दी थी अब उन्होंने अक्षे कुन की अपकमिंग फिल्म बड़े मिया छोटे मिया के लिए 160 करोर रुपे दिये है अलियाबाद जफर के डिरेक्शन में बन रही इस फिल्म में टाइगर श्रॉफ भी है आपको बता दे कि 1998 फिल्म बड़े मिया छोटे मिया एक कॉमेडी फिल्म थी जिसमें अमिता बच्चन और गोविंदा में रोल्स में थी लेकिन इसके नए वर्जन में कॉमेडी और आक्शन का डोस जादा होगा वैसे टाइगर श्रॉफ को गनपत की दोनों पार्ट्स के लिए 50 करोर रुपे मिले है इस फिल्म को वाशु भगनानी दुआरा ही बैंक रोल किया गया है लेकिन बड़े मिया चोटे मिय के लिए टाइगर शॉफ को 40 करोर रुपे दिये जा रहे है सोसिस का मानना है कि डिरेक्टर आली को फिल्म को डिरेक्ट करने के लिए 25 करोर रुपे मिल रहे है वैसे आक्टर्स की डेट्स को जल से जल पाने के लिए पैसे बढ़ाने का चलन कई सालों से बॉलिवड में इस्तिमाल हो रहा है लेहाजा इस फिल्म के लिए दोनों आक्टर्स और डिरेक्टर को फीस की दी गई कुल राच्शी अब 225 करोर के आसपास है ये फिल्म 75 करोर की लागत से बनाई जाएगी जिसमें बड़े मिया छोटे मिया अब तक की सबसे महंगी हिंदी फिल्म होगी इतना ही नहीं दो बड़े स्टार्स को पहले ही इस फिल्म के कुल बजट का टूथ हट भुगतान किया जा चुका है खर आपको बता दें कि बॉलिवड हंगामा की रिपोर्ट के मताबिक साथ जन्वरी को अक्ष्व टाइगर ने अपनी इस फिल्म के पोस्टर की शूटिन कर ली है और बहुत जल्ल इस फिल्म की ऑफिचल अनौश्मेंट भी होगी जाहर है पहली बार आक्षिन के ये दोनों महारती स्क्रीन्स पर आएंगे तो फ्राम सी देकर काफी एक्साइटेड होंगे हाला कि अब इस फिल्म में कौन सी आक्रिस इस इनकी अपोजर दिखेंगी ये देखने वाली बात होगी आपको बता दें कि 1998 में आई बड़े मिया चोटे मिया में अमिता बच्चन गोविंदा ने डबल रोल प्ले किया था इसके लावा फिल्म में रमीना टंडन, राम्या कृष्णन, अनुपम खेर, परेश रावल, शरत सक्सेन और सकीश कौशिक जैसे स्टास थे इस फिल्म का डिरेक्शन डेविड धवन ने किया था वर्क फ्रंट की बात करें तो अक्षे की पाइपलाइन में कई फिल्मे हैं अक्षे के पास सिंड्रेला, अतरंगीरे, पृत्वी राज, बच्चन पंडे, रक्षा मंदन, ओमाइगाट 2, राम सेतू और गोर्खा जैसी फिल्मे हैं तो वाहीं टाइगर शॉप, हीरो पंधी 2, बागी 4 और गनपत में काम कटे नजर आएंगे आप बिलकुल भी मिस्ना कर पाएं